अभी हम लोग देखेंगे Prime minister. इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में Prime minister एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। प्रेसिडेंट जो है वो स्टेट का हेड कहा गया है, मगर अगर ओरिजिनली या बेसिकली हम लोग देखें तो जितनी भी पावर्स हैं वो Prime minister के हाथ में ही होती हैं। टेक्निकल वे में अगर हम जाएं तो डीजे और हेड कौन होता है? प्रेसिडेंट, और डिफेक्टो हेड होता है Prime minister. यानी कि प्रेसिडेंट नाम का हेड है, जितनी भी शक्तियां हैं या जितनी भी पावर्स हैं वो किसके पास होती हैं? Prime minister के पास होती हैं। अभी हम लोग देखते हैं अपॉइंटमेंट ऑफ Prime minister. जो आर्टिकल 75(1 है वो क्या कहता है कि प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है Prime minister को, और Prime minister की एडवाइस के साथ ही प्रेसिडेंट जो है वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को अपॉइंट करता है। यानी जो प्रेसिडेंट है वो अपनी मर्जी से काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को चूज नहीं कर सकता। प्रेसिडेंट की सलाह के साथ प्रेसिडेंट जिन व्यक्तियों का या फिर जिन मिनिस्टर्स की लिस्ट प्रेसिडेंट को देता है काउंसिल ऑफ मिनिस्ट्री के लिए, प्रेसिडेंट उसके साथ सहमत हो जाता है। ब्रिटेन की गवर्नमेंट ने भी ऐसा किया हुआ है कि जो क्राउन है यानी कि जो वहाँ का किंग है या क्वीन है, वो क्या करते हैं कि जिस पॉलिटिकल पार्टी के पास मेजॉरिटी में वोट्स होते हैं उनके लीडर को Prime minister चूज कर लिया जाता है। इसके बाद क्या आता है, Prime minister के लिए बहुत सारे प्रोविजंस बनाए गए, पर सरकारिया कमीशन 1983 के आने के बाद कुछ ऐसे प्रोविजंस बनाए गए Prime minister की अपॉइंटमेंट के लिए। वो क्या थे? वो ये थे कि जो प्रेसिडेंट है वो इलेक्शन से पहले गठबंधन, जिन सरकारों का गठबंधन, जिन पॉलिटिकल पार्टीज का गठबंधन हुआ है उसके दल के नेता को बुलाएगा और उनको मेजॉरिटी शो करने के लिए बोलेगा। उसके बाद क्या प्रोविजन बना कि इलेक्शन के बाद जो गठबंधन बना है उसके दल के नेता को बुलाए और अपना मेजॉरिटी शो करने को बोले। या तीसरा प्रोविजन क्या बना, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो मेजॉरिटी होने का दावा कर रही है या ये बोल रही है कि और भी पॉलिटिकल पार्टीज हमारे साथ ज्वाइंट हैं और निर्दलीय उम्मीदवार जो हैं, जो आज़ाद उम्मीदवार चुनाव लड़ते हैं, जो जीतते हैं, उनका समर्थन हम लोगों को प्राप्त हो गया है, तो प्रेसिडेंट उस दल के नेता को क्या कहता है कि अपना मेजॉरिटी शो करो। या नो कॉन्फिडेंस मोशन के साथ अगर सरकार गिर जाती है तो जिस पार्टी की तरफ से नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जाता है, प्रेसिडेंट उस पार्टी को क्या कहता है कि आप अपना मेजॉरिटी शो करो। अभी हम लोग बात करते हैं powers of prime ministers in comparison to other ministers, मतलब कि Prime minister की पावर्स क्या है कंपैरिजन टू अदर मिनिस्टर्स।